हेलो एवरीवन, मैं विकास। जैसा कि आपका हिंदी आदित्य पब्लिकेशन में बहुविकल्पीय प्रश्नों का महामैराथन चल रहा है, उसी क्रम में हम आगे बढ़ेंगे। जो आपका अगला जो टॉपिक है समास, तो समास से आपके जितने भी बहुविकल्पीय प्रश्न बनेंगे वो मैं इस वीडियो के माध्यम से कराऊंगा, ठीक है। तो आपका पहला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्पुरुष का उदाहरण नहीं है? राजकुमार नहीं है, यज्ञवेदी नहीं है, आजन्म नहीं है या ग्रामवासी नहीं है। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन सी है वो आपका तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है, ये आपका अव्ययीभाव समास का उदाहरण है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला है प्रश्न नंबर दूसरा, निम्नलिखित किस एक में कर्मधारय समास नहीं है? लड़का भूख से अधमरा हो गया था, तुम्हें अपना भला बुरा स्वयं सोचना चाहिए, विवाह संबंध से ऊंच नीच देखना पड़ता है, उठो दिया बाती का समय हो गया। तो यहाँ पर जो आपका कर्मधारय समास है वो आपका अधमरा में नहीं है और बाद बाकी में सभी में है, ठीक है। तो इसमें भी हो सकता है आपका, इसमें थोड़ा डाउट है इसमें, क्योंकि ये सभी में लग रहा है आपका कर्मधारय। अधमरा मरा तो है लेकिन कैसा है, अधमरा, यानी विशेषण, उसकी विशेषता बता रहा है। चलिए इसे छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न आपका तीसरा है कि गुरुदेव शब्द में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है, तत्पुरुष समास है, बहुव्रीहि समास है या कर्मधारय समास है। तो गुरुदेव में आपका जो समास है वो आपका कर्मधारय समास है। देव तो है, उसकी विशेषता कैसी है, वो गुरु का देव है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका चार है, वारे सिंगा शब्द में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, कर्मधारय है, द्वंद्व है या अव्ययीभाव है। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा बहुव्रीहि समास हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका सही है। वारे है सिंह जिसके अर्थात किसके हैं, वारे सिंह। आगे आगे बढ़ते बढ़ेंगे, चलिए आगे देखते। चलिए अगला जो प्रश्न है आपका प्रश्न पाँच है कि कर्मधारय समास का उदाहरण है, गगनचुंबी है, पाठशाला है, श्वेत पत्र है या नीलकंठ है। तो यहाँ पर जो आपका कर्मधारय का ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, यानी श्वेत पत्र है। प्रश्न सिक्स है, परमानंद में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, कर्मधारय है, अव्ययीभाव या बहुव्रीहि समास है। तो परमानंद में आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। आनंद तो है लेकिन कैसा है, परम है। कर्मधारय समास में क्या होता है, पहला पद आपका विशेषण हो और अन्य पद कैसा हो, विशेष्य हो, या दूसरा पद विशेषण हो और पहला पद विशेष्य हो, दोनों ही पद विशेष हो सकते हैं, ठीक है, या दोनों पद विशेषण हो सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला जो प्रश्न है, प्रश्न आपका सात है, निम्नलिखित में से कौन सा समास नहीं है? अव्ययी भाव नहीं है, कर्म कारक नहीं है, या द्वंद्व नहीं है, या बहुव्रीहि नहीं है। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाए, यानी कर्म कारक नहीं होता है, कर्मधारय होता है, ठीक है। तो ये आपका समास नहीं होता है कोई भी। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका आठ है, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? बहुव्रीहि में, तत्पुरुष में, द्वंद्व में या द्विगु समास में? तो आठ का जो आंसर है वो आपका सी सही हो जाएगा, यानी द्वंद्व समास में दोनों ही पद कैसे होते हैं? प्रधान होते हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न आपका नौ है, किस समास में प्रथम पद संख्यावाची था अंतिम पद संज्ञा हो? वह होता है द्वंद्व होता है, तत्पुरुष होता है, द्विगु होता है या अव्ययीभाव होता है। तो नौवें का जो आंसर है अब आपका सी सही हो जाए, यानी द्विगु समास में क्या होता है? पहला पद आपका संख्यावाचक होता है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न आपका दस है, महाजन शब्द में समास है, कर्मधारय है, द्वंद्व है, द्विगु है या अव्ययीभाव है। तो महाजन में आपका कौन सा है? कर्मधारय समास है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए चलिए अगला जो प्रश्न है आपका ग्यारह है, जिसमें कोई पद प्रधान नहीं होता था, अन्य अर्थ प्रधान होता है, वहां होता है कर्मधारय होता है, अव्ययीभाव होता है, तत्पुरुष होता है या बहुव्रीहि होता है। तो वहां पर आपका बहुव्रीहि समास होता है, यानी जिस समास का कोई भी पद प्रधान नहीं होता है वहां आपका कौन समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला जो प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका जलमग्न में कौन सा समास है? द्वंद्व है, अव्ययीभाव है, तत्पुरुष है या कर्मधारय है। तो वहां पर आपका जो समास हो जाएगा सी, यानी तत्पुरुष समास, जल में मग्न, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न आपका तेरह है, वज्रपाणि शब्द में कौन सा समास है? तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है, द्वंद्व है या द्विगु है। तो तेरह का जो आंसर है वो आपका वी सही हो जाएगा, वज्रपाणि, वज्र को धारण करने वाला, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न आपका चौदह है, पंचवटी शब्द में समास होगा, बहुव्रीहि होगा, कर्मधारय होगा, द्वंद्व होगा या द्विगु होगा। तो चौदह का जो आंसर है वो आपका डी सही हो जाएगा, यानी पंचवटी, पांच वटों का समूह। आगे बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है आपका प्रश्न पंद्रह है, सुनीता के बच्चे घास फूस की तरह बढ़ रहे हैं, उपयुक्त में घास फूस शब्द में समास है, कर्मधारय है, द्वंद्व है, द्विगु है या बेभाव है। तो पंद्रह का जो आंसर है वो आपका वी सही हो जाएगा, यानी द्वंद्व समास है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है आपका सोलह है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? शूलपाणी है, यथाक्रम है, हसमुख है या हथकड़ी है? तो सोलह का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, शूलपाणी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न आपका सत्रह है, इनमें से कौन सा शब्द द्विगु समास है? भुजदंड है, माखन चोर है, भला बुरा है, चतुर्भुज है। तो सत्रह का जो आंसर है वो आपका डी सही हो जाएगा, नहीं चतुर्भुज। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न आपका अठारह है, प्रतिदिन शब्द में समास होगा, द्विगु होगा, कर्मधारय होगा, तत्पुरुष होगा या अव्ययीभाव होगा। तो प्रतिदिन में आपका कौन सा हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका उन्नीस है कि जिस, जिन समस्त पदों में पहला पद संख्यावाची हो, अभी मैंने बताया था, तो वहाँ आपका कौन सा हो जाएगा? द्विगु होगा, द्वंद्व होगा, कर्मधारय होगा या अव्ययीभाव होगा। तो वहाँ पर आपका द्विगु समास हो जाएगा। पहला पद संख्यावाची हो तो वहाँ कौन सा हो जाएगा? द्विगु समास। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका बीस है, जिसमें पहला पद विशेषण हो, दूसरा पद विशेष्य हो, वहाँ समास होगा द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व या तत्पुरुष। तो मैंने बताया था जहाँ पहला पद विशेषण या अन्य पद विशेष्य हो या दोनों ही पद विशेषण हो या दोनों पद विशेष हो, तो वहाँ आपका कर्मधारय समास हो जाता है, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। चलिए अगला जो प्रश्न है आपका 21 है, जिस समास में दूसरा शब्द प्रधान होता है उसे वहाँ समास होगा, अव्ययभाव होगा, तत्पुरुष होगा, द्वंद्व होगा या बहुव्रीहि होगा। तो जिसमें दूसरा पद प्रधान होता है वहाँ पे तत्पुरुष समास होता है, या उत्तर पद प्रधान हो वहाँ आपका तत्पुरुष समास हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न बाईस है, कृष्ण और सुदामा गुरु भाई थे, यानी गुरु भाई में कौन सा समास है? अव्ययभाव है, तत्पुरुष है, द्वंद्व है या फिर आपका बहुव्रीहि है। तो यहाँ पे गुरु भाई में जो आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। ठीक है, यानी प्रश्न बाईस का है, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है प्रश्न तेईस है, लड़की चौलड़ी पहने है, रेखांकित में शब्द है, मत समास है, द्विगु है, बहुव्रीहि है, अव्ययभाव है या द्वंद्व है। तो तेईस का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, यानी द्विगु समास है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आपका चौबीस प्रश्न है, जिस समास के दोनों ही पद प्रधान हों वहाँ कौन समास होगा? द्विगु होगा, द्वंद्व होगा, तत्पुरुष होगा या कर्मधारय होगा। तो वहाँ आपका द्वंद्व समास हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका सही है। ठीक, आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है प्रश्न आपका पच्चीस है, जिस समास में पहला या बाद का कोई भी पद प्रधान नहीं होता है वहाँ कौन समास होता है? अव्ययभाव होगा, बहुव्रीहि होगा, द्वंद्व होगा या कर्मधारय होगा। तो 25 का जो आंसर है वो आपका वी ऑप्शन सही हो जाए, यानी बहुव्रीहि।
बहुव्रीहि में क्या होता है? कोई भी पद आपका प्रधान नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न आपका 26 है, जिस समास में अर्थ की दृष्टि से उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद गौड़ हो उसे क्या कहेंगे? द्विगु कहते हैं, कर्मधारय समास कहते हैं, अव्ययभाव कहते हैं या तत्पुरुष कहते हैं। तो 26 का जो आंसर है वो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखें। प्रश्न आपका 27 है, यथाशक्ति में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, अव्ययीभाव है, कर्ण तत्पुरुष है या द्वंद्व समास है। तो यथाशक्ति में आपका कौन सा है? अव्ययीभाव समास, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका 28 है, धनुर्बाण में किस तरह का समास है? तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है, कर्मधारय है या द्वंद्व है। तो 28 का जो आंसर है वो आपका डी सही हो जाएगा, द्वंद्व यानी धनुष और बाण, <clears throat> यानी दोनों ही पद प्रधान होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न आपका 29 है, शोकाकुल में कौन सा समास है? तत्पुरुष है, कर्मधारय है, बहुव्रीहि है या अव्ययीभाव है। तो 29 का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, यानी तत्पुरुष समास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका 30 है, अकाल पीड़ित में कौन सा समास है? कर्मधारय है, द्वंद्व, तत्पुरुष या बहुव्रीहि। तो 30 का जो आंसर है वो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी तत्पुरुष समास। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, जय पराजय में कौन सा समास है? द्वंद्व है, कर्मधारय है, द्विगु है या तत्पुरुष है। तो यहाँ पर 31 का जो आंसर है वो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी द्वंद्व समास, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न आपका 32 है, पर्णकुटी शब्द में समास है, तत्पुरुष है, द्वंद्व है, कर्मधारय है या बहुव्रीहि है। तो पर्णकुटी में आपका तत्पुरुष समास है, यानी पत्तों की कुटी। प्रश्न 33 है, सिंह द्वार शब्द में कौन समास है? तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है, कर्मधारय है, अव्ययभाव है, इनमें से कोई नहीं। तो 33 का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, यानी तत्पुरुष सिंह का द्वार। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका 34 है, कोशकार में समास है, तत्पुरुष है, अव्ययीभाव है, कर्मधारय है या द्विगु है। तो कोशकार यानी 34 का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका 35 है, यथोचित में कौन सा समास है? कर्मधारय है, बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है या अव्ययीभाव समास है। तो 35 का जो आंसर है वो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी अव्ययीभाव समास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका 36 है, नरभक्षी में कौन समास है? बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है, कर्मधारय या द्विगु है। तो 36 का जो आंसर है वो आपका वी सही हो जाए, यानी तत्पुरुष समास है। अगला प्रश्न है आपका 37, नीलांबर में कौन समास है? तत्पुरुष है, कर्मधारय है, बहुव्रीहि है या द्विगु समास है। तो 37 का जो आंसर है वो आपका बी सही हो जाएगा, यानी कर्मधार है। अंबर तो है लेकिन कैसा है? सॉरी, यहाँ पर नीलांबर का जो आंसर है वो आपका सी सही हो जाएगा। नीला है अंबर जिसका, किसका? नीले वस्त्र हैं आपके बलराम यानी कृष्ण के भाई के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अड़तीस है, सप्तऋषि में कौन समास है? तत्पुरुष है, अव्यय भाव है, दिगु है या द्वंद्व है? तो अड़तीस का आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, दिगु समास है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उनतालीस, नीलोत्पलम में कौन समास है? कर्मधारय है, बहुव्रीहि है, अव्यय भाव है या तत्पुरुष है? तो उनतालीस का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, यानी कर्मधारय समास। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है आपका चालीस है, धनंजय में कौन समास है? द्वंद्व है, बहुव्रीहि है, कर्मधारय या अव्ययभाव है? तो धनंजय में आपका बहुव्रीहि समास है। धनुष को धारण करने वाला कौन है आपके? अर्जुन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका इकतालीस, मन माना में कौन समास है? अव्यय भाव है, कर्मधार है, तत्पुरुष है या बहुव्रीहि है? तो इकतालीस का जो आंसर है वो आपका सी सही हो जाएगा, नहीं तत्पुरुष समास। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका बयालीस है, कतर व्योत में कौन समास है? द्वंद्व है, दिगु है, तत्पुरुष है या बहुव्रीहि है? तो बयालीस का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, द्वंद्व समास। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका तैतालीस है, हानि लाभ में कौन समास है? दिगु है, तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है या इनमें से कोई नहीं? तो तैतालीस का जो आंसर है वो डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा है? द्वंद्व समास है लाभ हानि में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न चवालीस है, जय पराजय में कौन समास है? अव्ययी भाव है, बहुव्रीहि है, द्वंद्व है या द्विगु है? तो यहाँ पर आपका चवालीस का आंसर सी सही हो जाएगा, यानी द्वंद्व समास है। प्रश्न पैंतालीस है, लंबोदर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, द्वंद्व है, द्विगु है या कर्मधार है? तो लंबोदर में कौन सा है आपका? बहुव्रीहि समास है, यानी लंबा है उधर जिसका, किसका लंबा उधर है? गणेश का। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका छियालीस है, तिरंगा शब्द में कौन समास है? द्वंद्व है, अव्यय भाव है, द्विगु है या कर्मधारय है? तो छियालीस का जो आंसर है वो आपका सी सही हो जाएगा, यानी द्विगु समास। अगर इसमें ऑप्शन आपका बहुव्रीहि समास होता तो वहां पर आपका बहुव्रीहि समास आंसर सही होता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका सैंतालीस है, पंचवटी शब्द में समास है, कर्मधारय है, द्विगु है, अव्यय भाव है, तत्पुरुष है। तो पंचवटी में आपका द्विगु समास है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अड़तालीस है, परमानंद में कौन समास है? तत्पुरुष है, द्वंद्व है, कर्मधारय या अव्ययभाव है? तो परमानंद में आपका कौन समास है? कर्मधारय, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका उनचास है, इनमें से कौन सा द्वंद्व समास का उदाहरण है? शोकाकुल, सर्वोत्तम, वीर पुरुष या पाप पुण्य। तो द्वंद्व समास का जो उदाहरण है वो है आपका डी, यानी पाप और पुण्य। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका पचास है, यथारुचि में कौन सा समास है? तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है, अव्ययीभाव है या द्वंद्व है? तो यथारुचि में आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका इक्यावन है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इक्यावन का यहाँ आपका आंसर हो जाएगा संक्षेप। समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षेप। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका बयालीस है, उपकूल में कौन समास है? द्वंद्व है, द्विगु है, अव्ययभाव है या तत्पुरुष है? तो बावन का जो आंसर है वो आपका सी सही हो जाएगा, यानी अव्ययभाव समास। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका देखेंगे तिरपन है, यथाशीघ्र में कौन समास है? अव्ययभाव, द्वंद्व, कर्मधारय या तत्पुरुष। तो यथाशक्ति में आपका अव्ययभाव समास हो जाएगा, यानी जिस समास में उपसर्ग आए तो वहां पर आपका कौन सा हो जाएगा? यथा, अनु, प्रति, भर, ये आ जाए तो वहां पर आपका अव्ययभाव समास हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला देखेंगे चौवन, चौराह में कौन समास है? बहुव्रीहि है, द्वंद्व है, द्विगु है या तत्पुरुष है? तो चौराह में आपका समास हो जाएगा द्विगु, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका निर्विवाद में कौन समास है? तो कर्मधारय है, अव्ययभाव है, तत्पुरुष है या बहुव्रीहि है? तो पचपन का जो आंसर है वो आपका ए सही हो जाएगा, यानी कर्मधारय समास है। ठीक है, तो लगभग इस वीडियो में हमने करीब आपके पचपन प्रश्न करा दिए हैं इस टॉपिक से, और इस टॉपिक के और भी प्रश्न बचे हुए हैं वो हम आपको अगले वीडियो में कराएंगे। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।